Hello students, good evening to all of you. So आपका स्वागत है PHYSICS INFINITY की करंट सीरीज में लेक्चर नंबर फोर में। सो शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस के साथ। कंबोडिया के प्रधानमंत्री हुन सेन ने अपने पद से इस्तीफा देने का फैसला किया है। वह दुनिया के सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले नेताओं में से एक हैं। उन्होंने लगभग कितने दशकों तक शासन किया? तो इसका सही उत्तर है चार। निम्नलिखित में से किस देश ने लिंग परिवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाह पर प्रतिबंध लगाया है? दोस्तों इसका सही उत्तर है रशिया, रूस। किस देश के सुदूर पूर्व में बटागाइका क्रेटर है जो कि ग्लोबल वार्मिंग के परिणामों का एक खतरनाक प्रमाण है? सो ये जो क्रेटर है दोस्तों ये पिघल रहा है। सो इसका जो ये जो प्रेजेंट है अभी ये है अपने रशिया में। इक्कीस का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए। आगे चलते हैं बाईसवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। जापान में आयोजित विश्व तैराकी चैंपियनशिप में 21 वर्षीय लियोज मार्चंद ने 400 मीटर व्यक्तिगत रेस में जो है प्रति तैराकी रेस में माइकल फेल्प्स के अंतिम व्यक्तिगत विश्व रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। सो माइकल फेल्प्स किस देश के हैं? ऑब्वियसली आप सभी जानते होंगे। माइकल फेल्प्स जो है एक महान खिलाड़ी हैं जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका के रहने वाले हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ। निम्नलिखित में से लिथुआनिया में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों इसका सही उत्तर है देवेश उत्तम जी को जो है लिथुआनिया में जो है भारत का अगला राजदूत है नियुक्त किया गया है। दोस्तों आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौबीस की तरफ। सो निम्नलिखित में से किसे सीरिया में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? तो सीरिया में जिन्हें नियुक्त किया गया है उसका सही उत्तर है इरशाद अहमद। प्रतिवर्ष 28 जुलाई को विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया जाता है। विश्व हेपेटाइटिस दिवस की जो थीम है वो आपसे पूछी जा रही है। 2023 की थीम क्या है? ये 28 जुलाई को मनाया जाता है दोस्तों विश्व हेपेटाइटिस दिवस। तो इसका जो सही उत्तर है वन लाइफ वन लीवर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। भारत के सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की स्टार जोड़ी ने कौन सा खिताब जो है वो जीता है? तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है कोरिया ओपन पुरुष युगल। सो भारत के सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने कोरिया ओपन पुरुष युगल का खिताब जीता है। सत्ताईसवां प्रश्न इस तरह से है। भारतीय टेनिस खिलाड़ी सुमित नागल ने चेक गणराज्य के डेलियोर सेवरसियाना को सीधे सेटों में हराकर टाम्पेर ओपन का टाम्पेरे ओपन का खिताब जीत लिया है। यह नागल का पाँच मुकाबलों में से कौन सा एटीपी चैलेंजर खिताब है? तो ऑप्शंस की तरफ चलते हैं दोस्तों। ऑप्शन जो है यहाँ पर हमारे पास इस तरह से है, ये उनका पहला है या दूसरा है, तीसरा है या चौथा है। तो इसका जो सही उत्तर है ये दूसरा ऑप्शन है, इनका दूसरा एटीपी चैलेंजर खिताब है। आगे बढ़ते हैं अट्ठाईसवें प्रश्न की तरफ दोस्तों। भारतीय घुड़सवारी टीम ने मॉस्को में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय टेट पिंगिंग टूर्नामेंट में ओवरऑल खेल का कौन सा पदक हासिल किया है? ओवरऑल खेल में पदक हासिल किया उन्होंने, स्वर्ण पदक हासिल किया। भारतीय घुड़सवारी टीम ने मॉस्को में आयोजित प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जो है वो हासिल किया। अट्ठाईस का उत्तर है ऑप्शन ए। उनतीसवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। वांग यी किस देश के नए विदेश मंत्री जो है नियुक्त किए गए हैं? दोस्तों इसका सही उत्तर है चीन। ग्लोबल हंगर इंडेक्स की ताजा रिपोर्ट में पाकिस्तान को नाइन्टी नाइन्थ स्थान मिला है। G H I global hundred index के इस सर्वेक्षण में कितने देश जो थे वो शामिल थे? इसका सही उत्तर है 121 देश जो है दोस्तों इसमें शामिल थे। इसमें पाकिस्तान का नाइन्टी नाइन्थ रैंक है। मशहूर पर्यटन स्थल रोड्स आइलैंड के जंगलों में लगी भीषण आग को देखते हुए आपातकाल लगा दिया गया है। तो ये रोड्स आइलैंड है, ये कौन से देश में? तो रोड्स आइलैंड में भीषण आग लगी है दोस्तों, ये क्षेत्र जो है, ये इलाका जो है ग्रीस में पड़ता है। जो इकतीस का जो सही उत्तर है वो है बी, यानी कि ग्रीस। बत्तीसवां प्रश्न दोस्तों इस तरह से है, इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के ग्लोबल लाइबिलिटी इंडेक्स के मुताबिक दुनिया में रहने वाले सबसे खराब शहरों में जो है कराची को एक स्थान माना गया है, कराची को एक शहर माना गया है। तो दुनिया के एक सौ बहत्तर शहरों में कराची का ये कौन सा स्थान है, यानी कराची कौन से नंबर पे है? सो बत्तीस का जो सही उत्तर है वो हमारे पास ऑप्शन डी है, एक सौ अठासठवां शहर जो है कराची है दुनिया के सबसे खराब शहरों में। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार भारत को जो है एटीथ रैंक मिला है पासपोर्ट इंडेक्स में दोस्तों। इसमें पहले स्थान पर कौन सा देश है? इसमें जो है एक देश जो है ऊपर आ चुका है और कुछ देश नीचे जा चुके हैं जो पहले टॉप पर थे। तो इसमें जो ऊपर आया है ऑब्वियसली वो हमारा जो देश बन रहा है दोस्तों, यहाँ पर आंसर है उसका है Singapore. Singapore Henley passport index 2023 के अनुसार पहली जो पोजीशन पर बना हुआ है। तो सिंगापुर का पासपोर्ट जो है वो सबसे स्ट्रॉन्ग पास जो पास पासपोर्ट है वो सबसे स्ट्रॉन्ग पासपोर्ट है। आगे चलते हैं चौंतीसवें प्रश्न की तरफ। प्रतिवर्ष 20 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस जो है वो मनाया जाता है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? इसकी तो शुरुआत जो है 1966 में हुई थी, उन्नीस सौ छियासठ इसका सही आंसर है। 20 जुलाई को जो है इंटरनेशनल शतरंज दिवस मनाया जाता है। इसकी शुरुआत हुई थी 1966 में। चौंतीस का सही आंसर है ऑप्शन डी। दोस्तों अब चलते हैं पैंतीसवें प्रश्न की तरफ। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण देश कौन सा है? तो ये जो देश है दोस्तों ये है आइसलैंड, ये दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण देश है। आगम सैनी और प्रगति की कंपाउंड मिश्रित तीरंदाजी टीम ने चीन के चेंगदू में विश्वविद्यालय खेलों में कौन सा पदक हासिल किया है? तो चीन में उन्होंने दोस्तों स्वर्ण पदक जो है वो अर्जित किया हुआ है। छत्तीस का आंसर है ऑप्शन ए। भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के मुख्य चयनकर्ता के रूप में किसकी नियुक्ति की गई है? तो जो जिनकी नियुक्ति की गई है मुख्य चयनकर्ता के रूप में वो है अजीत अगरकर। अजीत अगरकर भारत के एक अच्छे one of the great bowlers में रहे हैं, फास्ट बॉलर्स में रहे हैं। तो अजीत अगरकर जी को जो है मुख्य चयनकर्ता के रूप में नियुक्त किया गया है। तो इन्हीं प्रश्नों के साथ, इन इक्कीस प्रश्नों के साथ हम अगले ख़त्म करने के बाद अगले वीडियो में आपसे मिलेंगे कुछ और CURRENT AFFAIR जो कि अक्टूबर मंथ तक के और नवंबर मंथ तक के हैं। धन्यवाद।